कहते हैं कि ये जो पेड़ हैं ये रासलीला करते हैं, बट अभी तो मेरे को पेड़ सही से दिख रहे हैं।
गलतफहमी हुई थी, यहाँ पे जितने भी भगवान है ना उन सब पटक दिया गया है। देखो दिखाते हैं तुमको, मोबाइल से बना, मोबाइल से बना।
आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, आवाज आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है। निकल भाई, निकल निकल।
गाइस, एक इन्फ्लुएंसर में बहुत बड़ी ताकत होती है। इन्फ्लुएंसर लोगों को इन्फ्लुएंस करता है, इसलिए उसको इन्फ्लुएंसर बोलते हैं। अब एक अच्छे इन्फ्लुएंसर तो लोगों को मोटिवेट कर सकता है, लोगों को सक्सेस की राह दिखा सकता है, लोगों को इंस्पायर कर सकता है, उनको एंटरटेन कर सकता है। पर वहीं एक नेगेटिव इन्फ्लुएंस लोगों को उकसा सकता है गलत काम करने के लिए, लोगों को गलत राह पे डाल सकता है, लोगों को एक गड्ढे में धकेल सकता है, उनकी जिंदगी बर्बाद भी कर सकता है। और ऐसे कई एग्जाम्पल्स मैंने इस चैनल पे दिए in the series which is called as Creators Gone Wrong. इस सीरीज का एक सिंगल मोटो रहा है, एक बेसिक मकसद रहा है कि आपका जब बड़ा इन्फ्लुएंस है तो आपसे लाखों लोग इन्फ्लुएंस होते हैं, और अगर मेरे जैसा चैनल और काम करता है सोशल अवेयरनेस पे तो बहुत जरूरी हो जाता है। इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, मेरा फर्ज है कि मैं जहां भी मुझे ऐसे गलत इन्फ्लुएंस दिखे उसको मैं कंडेम करूं, क्योंकि कई बार थोड़े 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 ऐसे इन्फ्लुएंस लेकर ना सोच चेंज होती है, सोच बहुत गलत दिशा में चली जाती है। इंसान गलती का पुतला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है गलतियां करने से, पर जब उसको गलती को हाईलाइट करा जाए और बड़े प्यारे ढंग से, एक एक बड़े भाई की तरह या, या एक ऐसे इंसान जो आपके दोस्त की तरह आपको बता रहा है, आपको हाईलाइट कर रहा है कि यहां आपसे गलती हुई है, अगर आप उसको फीडबैक को ले लेते हैं और अपनी गलतियां सुधार लेते हैं तो वेल एंड गुड। और जितने भी लोग आपसे इन्फ्लुएंस है वो कहीं ना कहीं जब ये चीज सुनते हैं, जब एक्चुअल उसका रिएक्शन डिकोड सुनते हैं, उसका एनालिसिस सुनते हैं कि कहां ये गलत हुई बात, ये, ये कहां ये इन्फ्लुएंसर गलत गया, तो उससे समाज में जितना भी नेगेटिव इन्फ्लुएंस है वो कहीं ना कहीं न्यूट्रलाइज होता है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ऐसी चीजों को कंडेम करना और उनके बारे में बात करना। And that's why I have been doing these videos off and time again. और उसके बहुत उदाहरण आप देख सकते हैं। पर मैंने ये एक्सपीरियंस किया, कई लोग तो अपनी गलतियां सुधार लेते हैं, कई लोग समझ जाते हैं, पर कई लोग ऐसे भी हैं जो गलतियों पे गलतियां करते हैं, रिपीट पे रिपीट, रिपीट पे रिपीट टेलीकास्ट करते हैं, because they are least bothered और they are very arrogant और they are stupid. और उनमें से एक ऐसा इन्फ्लुएंसर है, एक ऐसा व्लॉगर है जिसके चार मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं इंडियन यूट्यूब पे, gauravzone, जो गलतियां गलतियां कर करके उससे सीखता नहीं है। वो ये देखता है कि और ज्यादा टेंशन कैसे खींची जाए और ज्यादा व्यूज कैसे खींचे जाएं। He doesn't care how people are affected from his content. The only thing he cares is views, because maybe that's what he has learned all this while. और, और मैं थोड़ा सा अपसेट हूं उन लोगों से जो अपने व्लॉगर को, अपने इन्फ्लुएंसर को, जिनके वो फैन हैं, उनको फीडबैक नहीं देते। माना वो इन्फ्लुएंसर उनको एंटरटेन करते आया, पर आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर वो गलत जा रहा है तो उसको बताना कि आप गलत जा रहे हो।
अगर आप सही में उस इन्फ्लुएंसर की, उस व्लॉगर की या उस इंसान की केयर करते हो ना, तो उसको बताना बड़ा जरूरी है कि कहां आप गलत हो। बिकॉज एज आई सेड, इंसान गलती को पुतला है, हर कोई गलती करता है, हर कोई गलतियों से सीखता है, because that is the only way to learn. तो अभी कुछ ऐसा ही, इनफैक्ट बहुत ज्यादा निंदनीय काम किया गौरव ने अपने रिसेंट व्लॉग में, जहां उन्होंने Nidhivan को शूट किया अपने व्लॉग में।
आवाज़ आ रही है, सुन रहे हो?
अरे
ए, कुछ नहीं आ रही, आ जाओ।
आवाज़ आ रही है, सुनी नहीं?
भाई आ तो रही है, आ रही है भाई, आ रही है।
और उसको शूट ही नहीं किया, उसको एक तरह से हॉन्टेड जगह दिखाया, उसको एक हॉरर व्लॉग में तब्दील कर दिया, which should be condemned by everybody on this YouTube community, including his own fans and his own subscribers. तो पहले मैं आपको यह बताता हूं कि Nidhivan का इतिहास क्या है, Nidhivan की हिस्ट्री क्या है, मान्यताएं क्या है Nidhivan के around, why this place is so special and this lies in the hearts of so many, why this is the basis of faith and devotion and belief of so many Hindus, including my own mother. But I am sure बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगा, तो उनके लिए थोड़ा Nidhivan के बारे में बता देता हूं। बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना कि इसका इतिहास क्या है। Nidhivan की जो स्थापना है वो स्वामी हरिदास ने करी, जिनकी अपार भक्ति से, जिनके कर्म से प्रसन्न होके भगवान श्री कृष्ण Nidhivan में आए। माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण इस Nidhivan से इतने प्रसन्न हुए, इतने हर्ष उल्लास से भर गए कि वहां से उन्होंने स्टार्ट किया एक जॉयफुल डांस, एक, एक खुशी का नृत्य अपनी गोपियों के साथ, अपनी राधा के साथ। और कहा यह भी जाता है कि वो सारे पेड़ जो वहां हैं, जिनकी शेप थोड़ी अलग है, झुके हुए हैं सब, और एक ही शेप के हैं, सारे मिलते जुलते हैं, वो एक्चुअली में एक गोपियां हैं। इनफैक्ट ये भी कहा जाता है वो गोपियां नहीं, वो साधु हैं जिन्होंने वहां कई दशकों तक, सेंचुरीज तक प्रार्थना करी, मेडिटेशन करी, भक्ति करी, और आज भी Nidhivan में उनकी समाधियां हैं। इनफैक्ट आप बिलीव नहीं करेंगे, मुगल राजा अकबर यहां तानसेन के साथ आए और उन्होंने भी यहां अपनी भेंट दी, नतमस्तक हुए और दिखाया कि कैसे वो भी हमारे कल्चर, इंडिया के कल्चर, हिंदुस्तान के कल्चर और संस्कृति की प्रेरणा स्तोत्र को रिस्पेक्ट करते हैं और करनी भी चाहिए, because this place is just not a story, this place is a basis of faith which gives motivation, inspiration to so many. ऐसी जगहों से प्रेरणा मिलती है। और भगवान श्री कृष्ण जिनके नाम पे ये जगह बहुत ज्यादा पॉपुलर है, वो वही भगवान श्री कृष्ण हैं जिनकी कही हुई Bhagvat Geeta आज के युग में पूरी दुनिया पढ़ रही है और उससे एक सफलता की राह पे आगे चल रही है। गाइस, यहाँ पांच बजे के बाद सारे पुजारी जो हैं वो सारे जो भगवान हैं उनको ढक देते हैं, आरती करके, मिठाई चढ़ा के, वो सारे उनके आभूषण, सोने के लिए सामान, वो सब कुछ उनके लिए रख देते हैं, बिकॉज उनका बिलीफ है, उनका फेथ है, उनका ट्रस्ट है कि यहाँ भगवान आते हैं और राधा माँ आती हैं। और उसके बाद किसी को इजाज़त नहीं है यहाँ आने की। इनफैक्ट यहाँ एक टेम्पल है, रंग महल है, जहाँ कहा जाता है कि श्री कृष्ण और राधा साथ में रहते हैं, रात को रास रचाते हैं और फिर रंग महल में विश्राम करते हैं। और इसलिए इस टेम्पल में किसी को भी जूते चप्पलें पहन के आने की इजाजत नहीं है। And in order to give respect to that faith, in order to respect this place, in order to respect the religion, the Hindu religion and the Lord Shri Krishna, यहां पांच बजे के बाद किसी को अनुमति नहीं है कि वो अंदर जाए।
गेट बंद हो जाते हैं। इस जगह की रिस्पेक्ट मेंटेन करने के लिए, इस जगह की सैंक्टिटी मेंटेन करने के लिए ऐसी कई चीज़ें भी कही जाती हैं कि यहाँ आप रात को अगर जाएंगे तो आप अंधे हो सकते हैं। और कई स्टोरीज भी फेमस की ऐसा हुआ, लोग अपना मेंटल बैलेंस खो सकते हैं। ये जो पेड़ हैं वो गोपियाँ बन जाते हैं। यहाँ म्यूज़िक सुनाई देता है घुंघरुओं का, because भगवान रास रचाते हैं। ये भी कहा जाता है कि जो जितने पेड़ हैं वो एक्चुअली गोपियाँ हैं। सोलह हज़ार पेड़ जो हैं वो एक्चुअली गोपियाँ हैं, उनकी उनकी रानियाँ हैं। तो कई तरह की मान्यताएं हैं, पर मुझे लगता है I don't want to go into the stories because the basis is the मान्यता, the faith, the trust, which which gives you inspiration to go ahead in life, and something which is too big, which is that this place is symbolic to love and devotion. Above everything, love and devotion. जो कुछ मूर्खों को कभी समझ में नहीं आएगी कि रिलीजन का असली मतलब क्या है, what is symbolism, what is faith, what faith does to people, because शायद वो लाइफ में अभी उस मोड़ पे आए नहीं है। You can't take away this fact that this legendary place is a reflection of rich culture and religious heritage of India. और मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट्स जिससे उनको उत्साह मिलता है, मोटिवेशन मिलती है, इंस्पिरेशन मिलती है लाइफ में आगे बढ़ने का उत्साह, हर्ट क्यों करें उसको, डिसरिस्पेक्ट क्यों करें, that is more important. और, और हमारा लॉ भी कहता है कि you should not do that. और इंडिया में सेक्युलरिज्म है where you must respect everybody's religion and let everybody practice their religion. It is very important to not make mockery of these things. और जो चीज़ प्राचीन काल से जो मान्यताएं चली आ रही हैं, जिससे लोगों को उत्साह मिल रहा है, जीने की, जीने की शक्ति मिल रही है, उसको डिसरिस्पेक्ट क्यों करना? आप डिबेट जितना भी करो बट डिसरिस्पेक्ट मत करो। अपने विचार आगे रखो बट मुखौल मत उड़ाओ। और यही किया गौरव ने, उसने मुखौल उड़ाया। प्रॉब्लम मुझे उस चीज से है, मैं बताता हूं कैसे। His title of the video, trees converting into ghost. The trees which are symbolic to gopiyan, which is love and devotion, sadhu, which is again love and devotion. He, he called them ghost. And that was a clickbaity title, I understand. एक मूर्ख प्राणी व्यूज खींचने के लिए सब करेगा, पर why to disrespect certain religious sentiments like this, making mockery of it? गोपियां घोस्ट में कन्वर्ट हो रही हैं, ट्रीज घोस्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं, what, what does that mean? वहां जूते पहन के जाना अलाउड नहीं है। पर ये लोग, ये तीन लोग जो दिख रहे हैं, गौरव और गौरव के कुछ दोस्त, गवार, मोरॉन्स, दीवार फांद के अंदर गए, वो भी जूतों के साथ, <clears throat> which is prohibited, which again disrespects the entire place and the sanctity of the place.
ये हो सकता है हमारी लास्ट वीडियो भी हो सकती है।
हाँ।
देखते हैं ना, आवाज़ आ रही है, सुन रहे हो?
ए, कुछ नहीं आ रही, आ जाओ भाई।
अरे हाँ यार,
आ तो रही है, आ रही है भाई, आ रही है,
देखते हैं ना कहाँ से आ रही है, चल के देखते हैं, कोई लफड़ा पड़ेगा तो भाग लेंगे।
आ रही है, आवाज़ आ रही है भाई।
आइए तुम आइए, आराम से आइए।
और साथ में ये बोलते गए बार बार कि ये डरावनी जगह है, डर लग रहा है, as if this is some kind of haunted place. और जो म्यूजिक चलाया हुआ है गौरव ने, मतलब जैसे कि कोई बी ग्रेड बॉलीवुड की मूवी चल रही है उसका सेट है, ऐसा म्यूजिक जिसको म्यूजिक को मतलब सुन के ही इंसान को घृणा हो जाए।
रात में आकर किसी को अपनी मौत में दावत थोड़ी देनी है।
बाप रे कितने घने पेड़ हैं यार। भाई ज़्यादा अंदर मत जा, मेरी फट रही है।
देखते हैं ना थोड़ी देर, अगर लगता लगता है तो भाग लेंगे।
आगे वहाँ कुछ Light जल रही।
You, you shoot the vlog, you do everything, I mean still acceptable, but भूतिया म्यूजिक चलाना कि जैसे कि वो सेट है किसी बॉलीवुड की बी या सी ग्रेड मूवी का, वो म्यूजिक पूरे व्लॉग में रखना का क्या मतलब है? जिस फुटेज पे भक्ति संगीत आना चाहिए वहाँ भूतिया म्यूजिक डाल रहे हो, हॉरर म्यूजिक डाल रहे हो। इससे इस इंसान की सोच का पता चलता है।
क्या कर रहा है?
सो कौन रहा है?
कोई आदमी सो रहा है।
भगवान तो नहीं है यार, दिखा दे, ले मोबाइल में दिखा दे।
In fact they shot the entire temple at night which is prohibited. आप दिन में जितनी भी शूटिंग करो पर रात को मना है, पर वो टेंपल की ही शूटिंग नहीं करी, उस जगह की शूटिंग नहीं करी, उस टेंपल के अंदर झांका भी, जिन मूर्तियों को, जिन, जिन भगवानों को ढक के रखा गया है, पुजारी ढक के चले गए और सालों साल वो ये काम कर रहे हैं, उसको आपने एक मोबाइल से शूट करा और ऐसा दिखाया कि वहाँ कोई बैठा है, और, और फिर, और फिर मजाक में ये बोला कि कहीं भगवान तो नहीं है। मेरे भाई gauravzone, जब पड़ेगी ना लाठी तो सब समझ में आ जाएगा भगवान कहाँ है और कहाँ नहीं है। अपने अंदर झांको, भगवान मिल जाएँगे। कभी झांक के देखा है? क्या इंडिया की हिस्टोरिकल और रिलीजियस हेरिटेज को एक हॉरर व्लॉग बना देना चाहिए? Because Gauravzone has been doing it and getting lot of views from these horror vlogs. So he made Nidhivan as a subject to one more episode of his horror vlog series. Height of disrespect. बहुत लोग हमारे देश का मजाक उड़ाते हैं बाहर से, बहुत सारे लोग हमारी संस्कृति पे उंगलियाँ उठाते हैं because वो इस संस्कृति को अच्छे ढंग से समझते नहीं है, और सरफेस लेवल पे समझ के उसका मजाक उड़ाना, this is something which outsiders can do, but living in this own country, being from that religion, you're disrespecting that shows how careless, how immature you are as a human. ये बोलना कि हम कहाँ कचरे में आ गए हैं।
ये तो हम कहीं क- कचरे खाने में आ गए यार।
नहीं भाई, उधर से जा सकते हैं हम।
So clearly Gauravzone used Nidhivan as a subject, as one more episode to his horror series, which attracts a lot of views, because उनको पता है हॉरर व्लॉग में बहुत व्यूज खींचते हैं, तो ऐसा टाइटल डाल दो, ऐसा भूतिया म्यूजिक लगा दो, which is utter disrespect and stupidity and which should be condemned. Guys, पर ये बस डिसरिस्पेक्ट की बात नहीं है, this is also prohibited legally, this is also unlawful. Section 295 and 298, if you read, this kind of act which is hurting somebody's religious sentiment, where you're intentionally making mockery of religion or somebody's religious beliefs, may get you imprisoned, may get you fined or both. आप पढ़ सकते हैं, आपकी स्क्रीन पे है।
तो मैंने ये भी सुना है अभी फ़िलहाल उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ है और उनको ये वीडियो डिलीट करने के लिए बोला गया। I think this video may have got deleted, but this kind of snippet is very important to showcase because people won't even realize what character this guy is and what kind of a low level this guy can stoop to. But but please tell me in comments, आपको क्या लगता है कि ये वीडियो डिलीट हो जाना बस इसकी punishment बहुत है? क्या होना चाहिए gauravzone के साथ? क्या आपको लगता है कि ऐसी जगह जिसके अराउंड बहुत सारी मान्यताएं हों, जिसमें बहुत सारे लोगों का फेथ और बिलीफ हो, क्या उसकी डिसरिस्पेक्ट ऐसे करनी चाहिए? क्या उसका ऐसे मखौल उड़ाना चाहिए? आपको क्या लगता है gauravzone ने सही किया या गलत किया? क्या होना चाहिए gauravzone का punishment? अगर आप चाहते हैं इस बारे में आगे बात करना तो Twitter पे इस ट्वीट को retweet कर सकते हैं। And guys, let's take the responsibility if we spot something like this which is bad for our unity, the image and the impression of our country, our culture, our heritage, then please condemn it. It's very important to condemn it, but don't spread hate, but condemn it. That this is wrong. Give the feedback to the person that you did a mistake. Please make up for that mistake and say sorry. So Gaurav ने शायद वीडियो डिलीट कर दिया हो, but I believe he should apologize. And all these three people should apologize publicly. That is what I demand. What, what do you think, uh, should be done? Should this guy be given so many chances to keep being on social media like this? It's a sad way of creating content or entertainment. I don't know. What do you think? जरूर बताइएगा। मैं ऐसे रिएक्शंस, ऐसे डिकोड्स, ऐसे व्यू पॉइंट्स, ऐसे ओपिनियंस लाता रहूंगा इस चैनल पे, because I hope with this, uh, particular video people learn and not make mockery of somebody और the entire community's faith और belief system. It's very bad. So with this I sign off. I am Akassh, you watching peepoye. अब कुछ नहीं छुपेगा। शब्बा खैर, खुदा हाफिज, सत श्री अकाल, राम राम। Cheers and goodbye.